Welcome to our channel engineer choice tutor. आज के लेक्चर में हम देखेंगे कॉम्प्लेक्स एक्सपोनेंशियल सिग्नल्स के बारे में। ओके, तो देखिए, the mathematical expression for discrete time complex exponential signal is, आप कॉम्प्लेक्स Exponential Signal को मैथमेटिकली कैसे डिफाइन कर सकते हैं? Simple, x of n is equal to a to the power n into e to the power j into omega naught n plus theta. Okay, ये मैथमेटिकल डेफिनेशन होता है किसका? कॉम्प्लेक्स Exponential Signal का। तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं? और a to the power n, ये जो पार्ट है e to the power j into omega naught n plus theta, इसको हम कैसे लिख सकते हैं? Cos omega naught n plus theta plus j sine omega naught n plus theta, ऐसे लिख सकते हैं। It is clear. अब देखिए यहां पे अब इसको ओपन करते हैं। ओके, ए एन मल्टीप्लाई कर देते हैं दोनों टर्म से, तो ओपन करते हैं तो क्या आ जाएगा? ए एन इंटू क्या हो गया? Cos omega naught n plus theta, okay, plus j a n into sine omega naught n plus theta, ये आ गया। इतना क्लियर है आपको? तो यहां से देखिए, अब इस पार्ट को, इस पार्ट को और इस पार्ट को क्या मान लेते हैं हम लोग, ये जे को छोड़ के, ओके, इस पार्ट को हम पूरे पार्ट को मान लेते हैं x r of n, okay, और इस पार्ट को जे को छोड़ के क्या मान लेते हैं हम लोग, x I of n, okay. तो ये क्या बन गया, x r of n plus j x I of n. It is clear. मतलब रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट, जे के साथ जो लगा हुआ रहता है वो क्या होता है, इमेजिनरी पार्ट। तो यहां से हमको क्या मालूम चला कि एक्स are of N ये क्या है, रियल पार्ट है, किसका, एक्स ऑफ एन का। ये क्या है आपका, real part of real part, किसका, एक्स ऑफ एन का। It is clear. और एक्स आई ऑफ एन क्या है, इमेजिनरी पार्ट है। क्या है, इमेजिनरी पार्ट। किसका imaginary part, x of n का। तो यहां से क्या निकल गया अपना, देखिए यहां से अपने को क्या मालूम चल गया कि जो अपना एक्स are of N है ना, वो किसके बराबर है? Is equal to a to the power n into cos omega naught n plus theta के बराबर है। ओके, और ये जो एक्स आई ऑफ एन है वो किसके बराबर है? A to the power n sine omega naught n plus theta के बराबर है। ओके, अब हम ग्राफ देखेंगे, चार ग्राफ बनेंगे। ओके, दो रियल पार्ट के लिए बनेंगे और दो इमेजिनरी पार्ट के लिए बनेंगे। इट इज क्लियर? तो ये चारों ग्राफ बिल्कुल छोटे-छोटे टाइम में हम लोग देख लेते हैं। ओके, तो चलिए पहला ग्राफ आपके सामने ये है। ये किसका ग्राफ है? ये दिख रहा है आपको इस एक्सिस पे क्या है? एक्स आर ऑफ एन और यहाँ पे क्या है? एन। ओके, मतलब ये हम लोग किसका ग्राफ बना रहे हैं? X r of n is equal to a to the power n into cos omega naught n का। ओके, किस केस में? जब ये जो ए दिख रहा है ना आपको, ए की वैल्यू वन से लेके जीरो के बीच में रहे तब। ओके, तो यहाँ पे ये क्या दिख रहा है आपको? दिख रहा है ये एक्सपोनेंशियली क्या हो रहा है? डिक्रीज हो रहा है। एक्सपोनेंशियली क्या हो रहा है? डिक्रीज हो रहा है। और ये कौन सा वेव है? ये कौन सा वेव दिख रहा है आपको? ये वेव है कोसाइनोसॉइड, कोसाइनोसॉइडल वेव है। तो इस केस में क्या हो रहा है आपको? इस केस में हमें दिख रहा है क्लियरली कि हमें क्या मिल रहा है, ये क्या है, एक एक्सपोनेंशियली, एक्सपोनेंशियली, एक्सपोनेंशियली डिक्रीजिंग या फिर डिकेइंग आप लोग बोल सकते हैं, एक्सपोनेंशियली डिक्रीजिंग को साइनोसॉइडल सीक्वेंस है ये। ओके, या सिग्नल या सीक्वेंस जो भी आप बोलिए। देखिए सीक्वेंस क्यों बोलते हैं, क्योंकि हम लोग डिस्क्रीट टाइम डोमेन में बात कर रहे हैं, इसलिए बहुत सारी बुकें जो हैं वो सीक्वेंस टर्म प्रेफर करती हैं। इट इज क्लियर। तो ये आपका पहला ग्राफ बन गया, किसका? रियल पार्ट का। किस केस में? जब ए जीरो से वन के बीच में हो। तो यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, ये जो ग्राफ रीड आप कर रहे हैं तो यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, ये दिख रहा है मेरे को कि इसमें एक्सपोनेंशियली डिक्रीजिंग कोसाइनोसॉइडल सीक्वेंस हमको मिल रहा है। तो ये तो पहला ग्राफ हो गया। अब नेक्स्ट ग्राफ देखते हैं। ओके, द सेकेंड वन। तो ये रहा second one. It is clear. तो ये क्या है, ये भी आपका रियल पार्ट का ही दूसरा ग्राफ है। मैंने बोला ना रियल पार्ट के दो ग्राफ बनेंगे, इमेजिनरी पार्ट के दो ग्राफ बनेंगे। तो ये रियल पार्ट का दूसरा ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है। दिख रहा है आपको एक्स आर ऑफ एन है और यहाँ पे एन है। ओके, ये कब, ये किसका है? सिंपल, मैंने बताया ना अभी आपको, x r of n is equal to a to the power n cos omega naught n का ही ये भी ग्राफ है। ओके, मतलब रियल पार्ट का ही है ये भी। लेकिन इस केस में क्या मिल रहा है हमें, ये कौन सा केस है, जब ए, ये जो ए की वैल्यू है आपकी वो ग्रेटर देन वन रहेगी। इट इज क्लियर। जब ए की वैल्यू ग्रेटर देन वन रहेगी तो ये देखिए एक्सपोनेंशियली इंक्रीजिंग मिल रहा है हमको। तो इस केस में क्या मिल रहा है हमको, यहां पे हमें मिल रहा है एक्सपोनेंशियली, एक्सपोनेंशियली Exponentially increasing, increasing, okay, exponentially increase कर ही रहा है ये, ओके, बट ये है क्या, ये है अपना कोसाइनोसॉइडल सीक्वेंस। तो क्या हम लोग इसीलिए बोल रहे हैं ये क्या है अपना, ये total exponentially increasing cosinusoidal, cosinusoidal sequence, okay, sequence. It is clear. तो ये था सेकेंड ग्राफ। अब चलते हैं इमेजिनरी पार्ट में। Okay, imaginary part of x n का हम लोग दो ग्राफ देखेंगे। तो चलिए पहला ग्राफ देख लेते हैं। ये पहला ग्राफ है किसका, ये दिख रहा है आपको, ये एक्सिस क्या है, x of I n, means I मतलब क्या डिनोट कर रहा है, इमेजिनरी, आर मतलब रियल पार्ट, ओके, और ये क्या है, एन का एक्सिस है। तो ये ग्राफ भी देखिए, ये क्या हो रहा है, डीके कर रहा है, एक्सपोनेंशियली डिक्रीज हो रहा है, ओके, ये दिख रहा है आपको, एक्सपोनेंशियली डिक्रीज हो रहा है। और ये ग्राफ किसका है, साइनसोइडल सीक्वेंस है ये, तो इसीलिए हम इसको क्या बोल रहे हैं, पहले तो देख लेते हैं, x of I n is equal to, ये किसका ग्राफ है, a to the power n sine omega naught n का ग्राफ है। किस केस में, जब ए की वैल्यू क्या है, जीरो से लेके वन के बीच में है, और ये क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, decaying, exponentially decaying sinusoidal sequence है ये। क्या है, लिख लीजिए कहीं पे, एक्सपोनेंशियली, एक्सपोनेंशियली डिकेइंग बोलिए या डिक्रीजिंग बोलिए, कुछ भी बोलिए, एक्सपोनेंशियली डिकेइंग साइनोसॉइडल, साइनोसॉइडल या फिर sinusoid sequence, okay, sequence, it is clear. और इसी का सेकेंड पार्ट कौन सा, इसी का इमेजिनरी का ही दिख रहा है आपको, एक्स ऑफ आई एन है इधर, और ये क्या है, ये एन है, ओके। तो इस केस में ये देखिए क्या हो रहा है, एक्सपोनेंशियली इंक्रीज हो रहा है, एक्सपोनेंशियली क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, और ये क्या है, साइनोसॉइडल ग्राफ है। It is clear. तो ये कौन सा केस है, x of I of n is equal to a to the power n sine omega naught n, okay. किस केस में, जब ए की वैल्यू क्या हो, ए की वैल्यू आपकी ग्रेटर देन वन हो, ओके। ए की वैल्यू जब भी ग्रेटर देन वन होती है तो हमको क्या मिलता है, एक्सपोनेंशियली इंक्रीजिंग ही मिलता है। It is clear. First case में क्या मिला था, जो हमने रियल पार्ट में देखा था, जब ए की वैल्यू ग्रेटर देन वन थी उस समय हमें मिला था एक्सपोनेंशियली इंक्रीजिंग कोसाइनोसॉइड सीक्वेंस। इस केस में क्या मिलेगा, exponentially, exponentially increasing, increasing, okay, sinusoid sequence, या फिर ऐसे बोलिए साइनोसॉइडल या फिर साइनोसॉइड सीक्वेंस, दोनों बात एक ही है। Is it clear?
Sinusoid sequence. Okay, दिख रहा है ना आपको एक्सपोनेंशियली इंक्रीजिंग, और ये क्या है, sinusoid sequence. It is clear. तो ये थे हमारे चार, चार केसेस। ओके, चार ग्राफ हमने देखे। ओके, तो यहाँ पे हमने क्या डिस्कस किया, discrete time complex exponential signal के बारे में। तो इतनी इंफॉर्मेशन काफी है, ये मैंने इसलिए बता दी क्योंकि आपको आगे इसकी जरूरत पड़ेगी। तो हमने क्या देखा कि जो discrete time complex exponential signal है उसके हमने दो पार्ट किए, पहले रियल पार्ट किया उस सिग्नल का और फिर इमेजिनरी पार्ट किया। रियल पार्ट में दो ग्राफ बने, ओके, इमेजिनरी पार्ट में भी दो ग्राफ बने। It is clear. तो ये सारी चीज़ें आपको मालूम होनी चाहिए, बेसिक्स हैं ये सारी चीज़ें, क्योंकि DSP में आगे चल के आपको Exponential Signal पे भी न्यूमेरिकल मिल सकता है, तो आपको ग्राफ तो मालूम होना चाहिए एटलीस्ट कि कब हमें एक्सपोनेंशियली इंक्रीजिंग ग्राफ मिलेगा और कब हमें एक्सपोनेंशियली डिक्रीजिंग ग्राफ मिलेगा। ओके, जब भी condition a greater than one रहेगा उस कंडीशन में हमेशा आपको, चाहे वो रियल पार्ट हो चाहे इमेजिनरी पार्ट हो, एक्सपोनेंशियली इंक्रीजिंग ही मिलेगा। और अगर जब भी कंडीशन रहे ए स्मॉलर देन वन और greater than equal to zero, मतलब ए जीरो और वन के बीच में रहे, ओके, तब हमें क्या मिलता है, तब हमें मिलता है डीकेइंग, एक्सपोनेंशियली डीकेइंग ग्राफ। एक बार और नोट डाउन कीजिएगा, ए जीरो और वन के बीच में रहना चाहिए। शायद मैंने गलती से बीच में बोल दिया था कि a greater than equal to zero, greater than equal to zero नहीं, जीरो और वन के बीच में रहना चाहिए। ओके, ए, तब क्या मिलता है, एक्सपोनेंशियली इंक्रीजिंग ग्राफ मिलता है हमें इस केस में। So thanks for watching this video, please like the video and subscribe our YouTube channel.